सो ट्रेडर्स, आज की डेट है 11th of August 2020, मॉर्निंग के 11:05 हो चुके हैं। जैसे कि मैं 15 मिनट के चार्ट पे देख रहा हूँ, मैं अभी तक मैंने कोई ट्रेड वगैरह नहीं ली हुई है। और जैसे हमने डिस्कस किया था लास्ट टू लास्ट सेशन में कि जैसे मुझे टाइम मिलेगा तो मैं ऐसी वीडियो स्टार्टिंग से जैसे मैं स्टडी कर रहा हूँ, क्या देख रहा हूँ मैं, क्या लॉजिक से ट्रेड करता हूँ मैं, कैसे साइकोलॉजी बनाता हूँ मैं, किस डायरेक्शन में ट्रेड करना चाहिए, कैसे माइंडसेट बनाता हूँ, तो ये सब चीज़ें स्टार्टिंग से हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं इस वीडियो में। ऑलराइट, तो सबसे पहले यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम को क्लियर दिख रहा है। ये कल भी मैंने आपसे डिस्कस किया था कि बस ये रेजिस्टेंस लेवल है और रेंज अब इसकी छोटी होती जा रही है। देखिए ये बड़ी रेंज थी, अब ये छोटी हो गई है, ये और अब छोटी होगी और फाइनली यहाँ पर फॉल हो सकता है। It's a rising veg जहाँ पर रेंज जो है नैरो होती जाती है, फाइनली जब एकदम छोटी रेंज हो जाती है उसको ब्रेक कर देता है ये और फॉल करना स्टार्ट कर देता है। Okay, so as of now ये सेटअप दिख रहा है, बट क्या ये इतना सिंपल है? नहीं है। क्यों नहीं सिंपल है? क्योंकि आज के दिन पे अगर हम छोटे टाइम फ्रेम पे आते हैं तो आज बैंक निफ्टी जो है गैप अप ओपन हुआ है। गैप अप ओपन होने के बाद अब जो है हमको यहाँ पर देखना है, ये इंपॉर्टेंट लेवल है ट्रेडर्स, ठीक है। यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये कल की क्लोजिंग है, लाइक कल का जो टॉप है वो है, एंड आज का जो ओपनिंग है वो ये लेवल्स का है। तो ये लेवल्स पे एक सपोर्ट की तरह रिएक्ट हो सकता है, नहीं हो रहा है, फॉल कर रहा है, तो लाइक दोनों साइड हमको ओपन रहना पड़ेगा यहाँ पर बिकॉज ऑफ दैट. अगर देखिए हमको जैसे ऊपर से हमने देखा कि रेजिस्टेंस लेवल था तो यहाँ पर शॉर्ट, यहाँ पर शॉर्ट, या ये ब्रेकडाउन्स के हम लोग शॉर्ट करके ये टारगेट्स हम लगा सकते थे इजीली, जो ऑलमोस्ट देखिए अचीव करने के लिए आया। बट एज ऑफ नाउ हम लेट हो चुके हैं मार्केट को, अभी हम देख रहे हैं। अब ये जो लेवल्स हैं इसको हम बोलेंगे मेक और ब्रेक लेवल है। सो लेट्स सी कि कैसे यहाँ पर अब रिएक्ट करता है, उस पर डिपेंड करता है क्या हमको बाइंग करनी चाहिए या सेलिंग करनी चाहिए। तो हम अभी दोनों साइड ओपन रहेंगे, buying side and selling side. Important ये है कि ये लेवल्स के आसपास मार्केट कैसे रिएक्ट करता है, उसे अकॉर्डिंगली हम लोग डिसाइड करेंगे कि हमको बाइंग करना चाहिए या शॉर्टिंग। बाइंग करने के लिए मतलब यहाँ पर नीचे आया, एक क्विक अपसाइड मोमेंटम ब्रेकआउट जैसे लगता है, सस्टेनेबिलिटी वाला ब्रेकआउट लगता है, तो हम लोग बाइंग करेंगे। थोड़ा रिट्रेसमेंट करके फॉल करते हुए दिख रहा है तो हम लोग फिर ब्रेकडाउन के ऊपर शॉर्ट कर देंगे। So that's our plan as of now. Let's see, अपने पास काफ़ी टाइम है ट्रेड लेने के लिए, आराम से देखेंगे, अच्छा सेटअप दिखता है तो हम ट्रेड करेंगे। सो स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ अगर मैं कुछ ट्रेड वगैरह लेता हूँ तो। सो ट्रेडर्स, टाइम ऑलमोस्ट हो चुका है 11:42। एक्चुअली यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारी जीओटी strategy एप्लीकेबल हो चुकी है, गैप अप ओपनिंग हो गया है यहाँ पर, एंड यहाँ पर देखिए ब्रेकडाउन दिखाया है इसने। ब्रेकडाउन के बाद गैप फिल कभी नहीं करता है वो, फर्स्ट अटेम्प्ट में गैप फिल कभी नहीं करता है, और हमको यहाँ पर ब्रेकआउट मिल चुका है। Okay, that's our breakout. अब मैंने अभी तक इसलिए बाइंग नहीं की है क्योंकि मैं वेट कर रहा हूँ कि थोड़ा सा ये रिट्रेसमेंट हो जाए, ओके, ये लेवल्स के आसपास आ जाए तो मैं बाइंग के लिए सोचूंगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये लेवल्स पे या ये लेवल्स पे अगर मैं बाइंग करता हूँ थोड़ा रिट्रेसमेंट पे, तो मैं नीचे के ये लेवल्स तक रुक सकता हूँ। अगर मैं ऊपर के लेवल्स पे लूँगा, ये भी मेरे 20-25 पॉइंट एक्स्ट्रा मेरे रिस्क लग जाएंगे, इसलिए मैं यहाँ पर वेट कर रहा हूँ। अगर अपॉर्चुनिटी छूटती है तो उसको जाने दो, कोई दिक्कत की बात नहीं, हम एक्स्ट्रा रिस्क नहीं लेंगे। हो सकता है तो मैं ये लेवल्स के आसपास भी लूँगा, अगर नीचे आता है तो मैं ये लेवल्स के आसपास भी ले सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इतना ऊपर लेवल्स पे मैं नहीं बाय करने वाला हूँ, वेट कर रहा हूँ मैं एक रिट्रेसमेंट का। ये लेवल से बाय करूँगा तो मैं ये लेवल्स का easily as an stop loss लगा के रुक सकता हूँ। रफली मेरा एटी हंड्रेड पॉइंट्स का जैसा रिस्क रहता है, उस रिस्क पे मैं यहाँ पर ट्रेड कर सकता हूँ। सो लेट्स सी, वेट करते हैं। यहाँ पर एग्जैक्टली जीओटी एप्लीकेबल हो चुका है, ब्रेकडाउन दिख रहा है, उसके बाद उसने यहाँ पर नीचे भी नहीं गया, अपसाइड मोमेंटम, फिर यहाँ पर ब्रेकआउट दिखा रहा है। प्रॉपर स्टेप्स जो हमको जीओटी में लगते हैं वो सब कुछ एप्लीकेबल हो चुके हैं। सिर्फ एंट्री के लिए मैं ये लेवल्स के लिए बैठा हुआ हूँ। लेट्स सी क्या यहाँ पर आता है, क्यों आना तो चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से इसने एंगल बनाया तो थोड़ा सा नीचे उसको रिट्रेस करना चाहिए। लेट्स सी, वेट करते हैं, पेशेंस रखेंगे थोड़ा बहुत। ये पेशेंस ना होने की वजह से काफ़ी लोग ऊपर के लेवल से बाय कर देते हैं, फिर जब उनका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो बड़ा नुकसान कर बैठते हैं। ऑलराइट, तो हम ऐसी गलती नहीं करने वाले, हम वेट करेंगे रिट्रेसमेंट का। होता है रिट्रेसमेंट तो हम बाइंग करेंगे, नहीं होता है ऊपर चला जाता है तो हमने अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, फिर दूसरी अपॉर्चुनिटी देखेंगे। ऑलराइट, तो स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ अगर कोई ट्रेड वगैरह लेता हूँ तो। ट्रेडर्स, मैं यहाँ पर सोच रहा हूँ एक डबल बॉटम पैटर्न जैसे दिख रहा है, थोड़ा अगर अप मूव करता है वो around let's say double two one zero के आसपास, तो मैं बाइंग कर दूं। नीचे के लेवल्स पे लग रहा है मुझे ये परफेक्ट लेवल एक्चुअली बाइंग करने का। प्रॉपर सपोर्ट पे बाय कर रहा हूँ और स्टोरी बेस्ड बाइंग कर रहा हूँ मैं। इसमें काम करते हुए बाइंग के लिए डाल देते हैं। बाय कर दिया हमने traders double two one one zero पे। लेट्स सी, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ क्या लॉजिक से मैंने यहाँ पर बाय किया। मैंने जैसे आपको बताया कि मैं नीचे के लेवल से वेट कर रहा हूँ, बट वो थोड़ा ज़्यादा नीचे आ गया और यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न जैसा दिख रहा है, तो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। थोड़ी मोमेंटम हो जाने दीजिए। ट्रेडर्स अराउंड सेवन हंड्रेड फाइव हंड्रेड के आसपास लॉस चल रहा है। सो हम अपना स्टॉप लॉस जो है लगा देते हैं यहाँ पर। मैं प्लान कर रहा हूँ स्टॉप लॉस मेरा twenty two thousand zero two zero पे। ये लेवल से हमने एज एन स्टॉप लॉस लगा दिया है। देखिए स्टॉप लॉस एंड टारगेट अगर मैं आपको बता दूं, twenty two thousand one zero one पे हमने यहाँ पर बाइंग की है डबल बॉटम पैटर्न देख के। स्टॉप लॉस मैं प्लान कर रहा हूँ ऑलमोस्ट twenty two thousand twenty पे यहाँ।
ऑलमोस्ट ये लेवल्स पे, क्योंकि इसका ये जो रेजिस्टेंस लेवल है सपोर्ट की तरह <clears throat> सॉरी this one okay, ये जो रेजिस्टेंस लेवल है सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है, तो उससे थोड़ा सा मैंने डीप दे दिया 22,020 का एज एन स्टॉप लॉस। टारगेट अगर हम बात करें तो टारगेट हम रफली लगा देंगे 22,000, ये रेजिस्टेंस लेवल कि एक बार अगर यहाँ पर ब्रेक आ जाता है तो वो इजीली अपना टारगेट दे देगा। सो हम टारगेट देने वाले हैं 22,210 पे। ऑलराइट, करंटली अगर हम देखें तो 1700 1500 के आसपास लॉस चल रहा है। स्टॉप लॉस हमने लगा रखा है 22,020 का, एंड टारगेट अगर हमारे रेट से ऊपर आ जाता है तो हम टारगेट भी लगा देंगे। टारगेट लगाने वाले हैं हम 22,210, 1.09 की R R ratio as of now. Let's see, मैं आपको अपडेट करता हूँ ट्रेडर। सो ट्रेडर्स, मार्केट ऊपर आ चुका है as expected, proper support level है ये। अगर इसको अगर हम एज एन ऐसे देखते हैं ट्रेडर्स, देखिए मैं आपको लॉजिक भी समझा देता हूँ। देखिए इसको ध्यान से देखिएगा ट्रेडर्स, क्या दिख रहा है आपको ये क्लियरली, एक बॉटम बना, फिर अपसाइड मोमेंटम, फिर ये बॉटम। कहाँ ट्रेड लिया हमने ये? एक बार हम लोग पहले आई थिंक हमको टारगेट भी लगा देना चाहिए, हमारे रेट से ऊपर आया है। सो ये हम अपना टारगेट भी लगा देंगे, उसके बाद हम लोग आराम से डिस्कस कर लेते हैं। 22,210 ये हमने अपना एज एन टारगेट भी लगा दिया। ओके, अब आते हैं ये लेवल्स पे। देखिए ट्रेडर्स, बॉटम, अपसाइड मोमेंटम, फिर ये बॉटम, ये लेवल्स पे अगर आप एंट्री देखोगे, मेरी एंट्री हुई है 1208, जहाँ पर ये कंफर्म हुआ कि बॉस ये फॉल हुआ, लाइक यहाँ पर ये बॉटम पे क्लियरली एक रिवर्सल सिग्नल, अपसाइड मोमेंटम की बहुत ब्राइट चांस है। अब अगर इसको हम ऐसे भी देखते हैं 5 मिनट्स के चार्ट के ऊपर, तो देखिए ट्रेडर्स, ये बॉटम बना, फिर अपसाइड मोमेंटम, फिर ये बॉटम बन रहा है। तो कहीं ना कहीं मार्केट ये लेवल्स को सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। That's the simple logic to buy at this level. यहाँ पर मैंने और कुछ भी यूज़ नहीं किया। यहाँ पर देखा मैंने एक चीज़ कि ब्रेकआउट हो रहा है ये, ठीक है, ये ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर जो शॉर्ट किए होंगे उनके स्टॉप लॉसेस गए, फिर अपसाइड मोमेंटम, अपसाइड के बाद ये फॉल, ये बॉटम पे इसके यहाँ पर कमजोरी 0% दिख रही है ट्रेडर्स मुझे, यहाँ पर बिल्कुल 0% एज एन कमजोरी है, क्लियर अपसाइड मोमेंटम दिखा रहा है, मैंने यहाँ पर बाइंग कर दिया। स्टॉप लॉस क्या लगाया हमने, स्टॉप लॉस रफली हमने लगाया हुआ है ये लेवल्स का अराउंड, यहाँ पर फ्यूचर्स पे दिखेगा आपको, देखिए ये लेवल्स पे अगर एक बार टेस्ट करने आता भी है नीचे तो हम लोगों को लाइक उससे पहले ही ये जो रेजिस्टेंस लेवल है उससे पहले ही लाइक यहाँ पर एज एन सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है।
जो उसने अभी तक टेस्ट नहीं किया हुआ है। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर सेफर साइड लगाया हुआ, कंपेरेटिवली आर आर रेशो भी अच्छा है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर बाइंग कर दिया ये लेवल्स पे। क्लियर यहाँ पर बुलिश कैंडल, रिवर्सल कैंडल भी बनाया उसने, डबल बॉटम पैटर्न भी है, मार्केट ये लेवल्स को रिस्पेक्ट कर रहा है, तो why not to buy over here. Alright, logical trade के हिसाब से मैंने यहाँ पर ट्रेड किया हुआ है। लेट्स सी कैसे परफॉर्म करता है। अगेन कॉस्ट के आसपास आया हुआ है, अराउंड 200 का यहाँ पर लॉस बता रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स फाइनली एक अच्छा मूव बैंक निफ्टी में, काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ रहा है बैंक निफ्टी को ऊपर आने के लिए। लेट्स सी ऑलमोस्ट 136, 135 के आसपास आया हुआ। टारगेट हमने लगाया हुआ 210 का। मैं प्लान कर रहा हूँ एक बार अगर ये 170 लेवल, 165, 170 लेवल को ब्रेक कर देता है तो हम अपना स्टॉप लॉस यहाँ से डायरेक्टली ये लेवल्स पे लेके आएंगे, अपनी रिस्क एकदम कम कर देंगे ये लेवल्स पे। 141, 143 के आसपास आया हुआ है। 210 का हमारा टारगेट है, स्टॉप लॉस लगाया हुआ है हमने अभी 22,020 का। करंटली 3300 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। ट्रेडर्स हमको यहाँ पर सिर्फ ध्यान देना है, ऑलमोस्ट ये तो 149, 150 के आसपास आया हुआ है, अराउंड 3800, 3500 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है हमारा। ये लेवल्स का ध्यान रखना है, यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है तो मार्केट एक बार यहाँ टच करके रिट्रेसमेंट करके फिर अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है वो। ये जो है इसका रेजिस्टेंस लेवल है, देखिए अगर इसको हम एक्सटेंड कर देते हैं लाइक दिस, देखिए जैसे मैंने आपको बताया ये लेवल्स पे आता है तो एक बार रिट्रेस कर सकता है, फिर एक अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है ये। और इसने ये जो शार्प मोमेंटम दिखाया हुआ है तो रिट्रेसमेंट तो एक बनता ही है, उस हिसाब से रिट्रेसमेंट भी बनेगा, हेल्थी भी बन जाएगा और ब्रेकआउट देखिए अपना टारगेट भी इजीली अचीव कर सकता है ये लेवल्स पे। लेट्स सी करंटली अगर हम देखें तो 3500 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, टारगेट है अपना 22,210, स्टॉप लॉस है 22,020 का। ट्रेडर्स अराउंड 150, 146 के आसपास, 3900, 4000। मार्केट की मोमेंटम बहुत स्लो हो चुकी है। अगर आप देखोगे तो मैंने ट्रेड लिया हुआ है 12/8 को एंड करंटली 13/4 चल रहा है अभी। यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट आया हुआ है, ये, ये ब्रेकआउट, अब इसका सस्टेन होना, मतलब ये जो मेजर लेवल है, अगर फ्यूचर्स के लेवल की हम बात कर रहे हैं तो ये ही लेवल्स है 160, 165 का। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो इजीली वो अपना टारगेट भी देके जाएगा और हम अपना स्टॉप लॉस जो हमने यहाँ लगाया हुआ है 22,020 पे, उसको हम मॉडिफाई करके ये लेवल्स पे भी लेके आएंगे। सो लेट्स सी, ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका है मार्केट, या तो हम नियर बाय टॉप पे है इसलिए कंफ्यूजन ज़्यादा है और मार्केट ज़्यादा समय लग रहा है मोमेंटम। देखिए ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो मैंने ट्रेड लिया हुआ है 110 पे, मेरे ट्रेड लेने के बाद रफली उसने अराउंड ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स नीचे गया है एंड ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स ऊपर गया। जैसे कल हम फंसे हुए थे इतना टाइम, सेम चीज़ यहाँ पर भी चल रहा है। मार्केट में अराउंड 150 के आसपास चल रहा है, 3500, 4000 के आसपास प्रॉफिट बता रहा अभी है। सो लेट्स सी, वेट करते हैं। टारगेट है अपना 22,210, स्टॉप लॉस है अपना twenty thousand, 22,020 का। ट्रेडर्स ये आया हुआ है 168, 170, टारगेट है अपना 22,210। फाइनली इतने टाइम के बाद देखिए अपसाइड मोमेंटम आया हुआ है, back to back green candle है। थोड़ा सा देखेंगे हम लोग यहाँ पर, वेट करेंगे कि ये लेवल्स को कैसे ब्रेक कर देता है। ऐसा नहीं कि यहाँ पर टच होके अगेन पर वो फॉल कर जाए, तो ये देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइव मिनट्स वेट करेंगे हम लोग, अगर सस्टेन कर जाता है ये लेवल्स को तो हम अपना स्टॉप लॉस 22,020 से जो हमने यहाँ लगाया हुआ है वहाँ से हम लोग ट्रेल करते हुए ये लेवल्स के आसपास हम लेके आएंगे। लेट्स सी, मैं आपको अपडेट करता हूँ। करंटली ऑलमोस्ट 4900 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। होपफुली ये टारगेट देके जाएगा ट्रेडर, जिस हिसाब से इसने मोमेंटम किया हुआ है एकदम सही ट्रैक पे हमने इसको ट्रेड लिया है। और ये कैसा है कि अगर आप देखोगे ध्यान से यहाँ पर double bottom pattern, reason number one वो है कि इस हिसाब से मैंने यहाँ पर बाइंग की हुई है। इसके साथ साथ अगर मैं आपको थ्री मिनट्स का वो भी बता दूं, देखिए ट्रेडर्स थ्री मिनट्स पे इसको अगर हम सब हटा देते हैं, देखिए थ्री मिनट्स पे ये बहुत ही प्यारा ब्रेकआउट था। देखिए ट्रेडर्स ये ब्रेकआउट था, ब्रेकआउट के बाद घूम के ये लेवल्स पे आया, एज एन लास्ट किसकी तरह एक्ट किया और मैंने यहाँ पर बाइंग की हुई है। नाउ लेट्स सी, देखिए दो रीजन तो ये हो गया, सिंपल सा फंडा था कि यहाँ पर डबल बॉटम पैटर्न बन रहा था वन मिनट के चार्ट के ऊपर, दूसरा यहाँ पर लास्ट किस की तरह ब्रेकआउट और ये लास्ट किस की तरह यहाँ पर एक्ट कर रहा था। तीसरा सिंपल सा फंडा है कि आपको मैंने ये भी बताया कि ये सपोर्ट लेवल है, तो जीओटी भी एप्लीकेबल हो चुका था वहाँ पर। नाउ लेट्स सी कैसे परफॉर्म करता है। अराउंड 163, 168 के आसपास आया हुआ है ये। अगर 170, 180 को ब्रेक कर देता है तो हम लोग अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर देते हैं और रिस्क कम कर देंगे हम अपनी। ट्रेडर्स अराउंड 180, 176, 180 के आसपास आ चुके हैं, 182, 184 टारगेट है हमारा 210 का। I think traders it's time to trail the stop loss now. Stop loss को अभी हम लेके आएंगे 22,020 से रफली 22,070 तक लेके आएंगे। इसको हम मॉडिफाई कर देते हैं, 22,070, 50 पॉइंट्स का हम अपना स्टॉप लॉस यहाँ पर कम कर रहे हैं, ये मॉडिफाई कर दिया। अब अगर आप देखोगे तो रिस्क अराउंड 40 पॉइंट्स की रिस्क है, दैट मीन्स 4000 रुपीज़ की रिस्क है। करंटली 7000 ऑलमोस्ट वन रेशो टू के आसपास हम चल ही रहे हैं यहाँ पर। Let's see, hope for the best. Target अपना ये लेवल्स का है 22,210, अचीवेबल है, बहुत इजी टारगेट है। रिट्रेसमेंट करते हुए भी जाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। 185 के आसपास चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स जस्ट अभी देखिए ये अपना बुक हुआ है परफेक्टली टारगेट के ऊपर।
इसको हम कैंसिल कर देंगे। फाइनली ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे बारह बज के आठ मिनट पे ट्रेड हुआ है, दो बजे जाके ये ट्रेड ख़त्म हुई है। क्या सेटअप है हम देख लेते हैं अभी। सो टुडेज दो सेटअप। सबसे पहले प्लेन एंड सिंपल, ये सपोर्ट जोन है क्लियरली, राइट। मार्केट यहाँ ओपन हुआ, अपसाइड मोमेंटम नीचे आया, फिर अपसाइड मोमेंटम, फिर ये लेवल्स पे आया, फिर अपसाइड मोमेंटम। फाइनली जब ये फॉल किया, यहाँ पर एक ब्रेकआउट भी देखा मैंने, that was also a breakout and this was also a breakout. ये हमने मॉर्निंग में ही बात की, सॉरी इसको अगर ऐसे देखते हैं हम तो that was the breakout. और ब्रेकआउट के बाद इसने अपसाइड मोमेंटम दिखाई, थोड़ा बहुत अपसाइड मोमेंटम गया ये। तो ये लेवल्स पे मैं ट्राई कर रहा था कि लाइक ये ब्रेकआउट के बाद थोड़ा ये लेवल्स के आसपास मिल जाए। मैंने आपको बताया जब हम ये लेवल्स के आसपास खड़े थे तो ये लेवल्स पे हमने देखा कि बॉस ये अच्छा खासा फॉल आ गया यहाँ पर। मैं देख रहा था इसको कि क्या कर रहा है एग्जैक्टली ये लेवल्स पे। हमने मॉर्निंग में सबसे पहले यही चीज़ कंफर्म की थी कि ये जो इम्पोर्टेंट लेवल है, जो बॉटम का लेवल है, यहाँ पर कैसे रिएक्शन आता है उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे हमको बाइंग करना है या सेलिंग करना है। होप आपको सबसे पहले चीज़ याद होगी। ये लेवल से मैंने सबसे पहले देखा कि ये बुलिश मदर बेबी कैंडल पैटर्न बना रहा है और उसके साथ साथ फिर मैंने थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे चेक किया, थ्री मिनट्स के ऊपर अगर हम आ जाते हैं तो यहाँ पर देखिए ट्रेडर्स, ये ब्रेकआउट आया, ठीक है, that was the breakout. Breakout के बाद यहाँ पर ये ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर लास्ट किसकी तरह रिएक्शन दिख रहा था, तो मैंने यहाँ पर बाइंग की, नीचे का स्टॉप लॉस लगाया ये लेवल्स का, ये डबल बॉटम पैटर्न जैसा भी बना रहा था। देखिए मैं आपको अगर सिंपल वे में समझाने की कोशिश करूँ, दो रीजन तीन रीजन की वजह से मैंने यहाँ पर ट्रेड लिया हुआ है। एक सपोर्ट जोन, दूसरा यहाँ पर थ्री मिनट्स के ऊपर ब्रेकआउट के बाद लास्ट किस हुआ है, तीसरा यहाँ पर अगर हम वन मिनट के चार्ट पे आते हैं और ये सब हटा देते हैं तो देखिए ट्रेडर्स, ये फॉल, अपसाइड मोमेंटम एंड फिर ये फॉल, लाइक मतलब ये डबल बॉटम पैटर्न जैसे बन रहा था, यहाँ पर क्लियरली रिवर्सल सिग्नल आया और मैंने यहाँ पर बाइंग कर दिया। ये लेवल्स के आसपास मेरा बाइंग हुआ है बारह बज के आठ मिनट, यानी यहाँ बारह बज के आठ मिनट में मेरी बाइंग हुई है ये लेवल्स के आसपास। नीचे का हमने स्टॉप लॉस लगाया, stop loss was around this level, target हमने लगाया ये लेवल्स के आसपास, फ्यूचर का जो लेवल था जो अपना यहाँ पर देखिए फ्लिक किया उसने और वो नीचे आ चुका है। ऑलराइट, यहाँ पर अगर आप फ्यूचर के लेवल्स पे आओगे तो आपको दिखेगा ये ये फ्लिक किया इसने, यहाँ पर पता नहीं क्यों ज़ीरोधा में नहीं दिखा रहा है। फ्लिक किया इसने ये लेवल्स का two one two one zero का जो अपना यहाँ पर टारगेट था, वो ये लेवल्स पे हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया। तीन हम लोग ने कंफर्मेशन के साथ ट्रेड लिया यहाँ पर, एक डबल बॉटम पैटर्न, दूसरा तीन मिनट पे ब्रेकआउट एंड लास्ट के तीसरा ये था अपना support zone. So that was logic behind that. Morning से मैंने आपको बताया कि ये लेवल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कैसे रिएक्शन आता है उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि हमको बाइंग करना है या सेलिंग करना है। आई होप आपको ये वीडियो और कंप्लीट डिटेल्स जैसे आप चाहते हो कि मैं बनाऊँ वैसा वीडियो, तो मुझे अप्रिसिएशन अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो ट्रेडर्स लाइक ज़रूर कीजिए। आपके लिए वो एब्सोल्युटली फ्री है, मेरे लिए वो मोटिवेशन है कि हाँ ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो दो घंटे तक, टू आवर्स तक मैंने ये ट्रेड मैंने मैनेज किया हुआ। उसके पहले ऑलमोस्ट हम लोग आधा पौना घंटा पहले हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि क्या प्लान हम लोग का बनना चाहिए। ऑलमोस्ट थ्री आवर्स तक लग गया मुझे ये टेन थाउजेंड रुपीज़ कमाने के लिए। इतना मेहनत लगता है ट्रेडिंग में ट्रेडर्स, ऐसा नहीं कि जस्ट आपने बाय सेल किया और बस आपके पैसे बन गए। टाइम लगता है, एफर्ट्स लगते हैं, मेहनत लगता है, तो जाके पैसा बनता है मार्केट में से। That's it for today. Thanks for watching. We'll see you in the next video.